हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे प्रिंटर में फर्दर टाइप्स। प्रिंटर में मैंने तुम्हें कैरेक्टर प्रिंटर के बारे में बता दिया था, डेजी व्हील और डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। अब जो नेक्स्ट प्रिंटर है कैरेक्टर प्रिंटर के बाद line printer. Line printer same वही इम्पैक्ट प्रिंटर ही है, मतलब पेपर से टकरा के ही काम करता है, लेकिन इसमें क्या है, पूरी एक लाइन एक बार में प्रिंट होती है। इसकी speed thirty to two fifty line per minute, क्योंकि ये एक लाइन एक बार में प्रिंट करता है, इसकी इसकी स्पीड मेजर की जाती है लाइन पर मिनट। तो thirty to two fifty line per minute ये प्रिंट कर सकता है। ये थोड़े भारी होते हैं वजन में और काम करने में आवाज़ भी बहुत करते हैं। और इम्पैक्ट प्रिंटर के जो फीचर्स मैंने बताए थे, जैसे हाई टेम्परेचर में काम कर सकते हैं, लो मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है, स्पीड कम होती है, क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती है, तो ये फीचर्स तुम लिख सकते हो इसमें। जो इसकी टाइप्स हैं उसमें पहली प्रिंटर है drum printer. Drum printer में एक ड्रम होता है पूरा, जो कि जिसके ऊपर यूजेज ए रोटेटिंग ड्रम। ये प्रिंटिंग के टाइम पे ये ड्रम है, ये रोटेट करता है, इसको सिलेंडर भी बोल सकते हो, ड्रम भी। इस तरह का ड्रम होता है और इस ड्रम पे जैसे ये ए की लाइन, ये बी की लाइन, ऐसे अल्फ़ाबेट्स की लाइन होती है और ये उभरे हुए होते हैं थोड़े से, रेज्ड करेक्टर, मतलब हल्के से उभरे हुए करेक्टर होते हैं ये। और जब ये प्रिंटर क्या करता है, पूरी लाइन एक बार में प्रिंट करने के लिए क्या होता है, जो जिस सिस्टम से ये जुड़े हुए होते हैं उनसे इन्हें पूरी लाइन का डाटा एक बार में मिल जाता है। Printer receive all characters to be printed in one line of text from processor, मतलब प्रोसेसर से प्रिंटर को एक लाइन में जितने भी करेक्टर प्रिंट करने होते हैं उनका डाटा एक बार में मिल जाता है। जब इनको डाटा मिल जाता है तो सारे उस लाइन के सारे हैमर हैं, मतलब सारे करेक्टर्स के जो हैमर लगे हुए हैं, हेड हैं, जितने भी करेक्टर एक लाइन में लिखने हैं वो सारे एक साथ बाहर निकलते हैं और एक साथ वो इंक के रिबन से टकराते हैं और इंक के रिबन से टकराने के बाद फिर वो पेपर से टकराते हैं और वो इंक यानी वो करेक्टर्स वहाँ पे छप जाते हैं, पूरी लाइन एक बार में छप जाती है। स्पीड 200 से 200 से 2000, 2000 लाइन पर मिनट, यानी स्पीड काफ़ी अच्छी है इसकी। इसकी प्रॉब्लम ये है कि ये करेक्टर्स हैं, मतलब जैसे ए बी सी डी है, यहाँ पे अगर मुझे हिंदी के फ़ॉन्ट प्रिंट करने हैं या कोई और लैंग्वेज के, तो मैं इसको चेंज नहीं कर सकती क्योंकि लेटर हैं ये इसके अंदर होते हैं, इसके अंदर ही अटैच होते हैं और इनको हम हटा नहीं सकते। अगर ये लेटर चेंज करने हैं, दूसरी राइटिंग में लिखना है, तो पूरा ड्रम ही चेंज करना पड़ेगा, जो कि बहुत एक्सपेंसिव पड़ता है। और इस लाइन में मान लो हमने पेपर अच्छे से सेट नहीं किया अगर, तो जो लाइन है पूरी लाइन एक बार में प्रिंट होती है तो पूरी लाइनों के बीच में स्पेसिंग है वो गड़बड़ हो सकती है, लाइनें आड़ी तिरछी प्रिंट हो सकती हैं, तो पेपर अच्छे से सेट करना पड़ेगा हमें। तो वेवी राइटिंग का मतलब है कई बार आड़ी तिरछी राइटिंग की प्रॉब्लम भी आ जाती है, बहुत महंगे भी पड़ते हैं ये, और पेपर अच्छे से सेट करना पड़ता है। अगर पेपर अच्छे से सेट नहीं किया तो क्वालिटी अच्छी नहीं आती है।